अभी ज्यादा दिन नहीं गुजरे हैं, खूब ढोल पिटवाया था धामी जी ने, हमने समान नागरिक संहिता लागू कर दी। समान नागरिक संहिता लागू करने वाले हम पहला राज्य बन गए हैं पूरे देश में, और पता नहीं क्या क्या कहा गया था। उत्तराखंड के लोग भी बड़े खुश थे कि अब होगी अब्दुल की चूड़ी टाइट, लेकिन इस कानून ने तो अपनी ही चूड़ी टाइट कर दी है भैया। ऐसी टाइट कर दी कि भूल जाओ मूल निवास और भूल जाओ अस्थायी निवास। जो कोई एक साल से उत्तराखंड में रह रहा है वो उत्तराखंड का निवासी। जी हां, यही व्यवस्था है ucc में। विस्तार से समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में, अंत तक जरूर देखिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं baat bolegi। मेरा नाम है trilochan bhatt और मैं करता हूं सरकार की नहीं सरोकारों की बात। पहाड़ में एक कहावत है, ज्यादा खाना बाना जोगी बनिया, पहला बासा भूखे रहे। मतलब ज्यादा खाने के लिए जोगी बने और पहली रात भूखा ही रहना पड़ा। बीजेपी की उत्तराखंड सरकार पर यह कहावत पूरी तरह फिट बैठ रही है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले समान नागरिक संहिता लागू करने वाला पहला राज्य बनने का ढोल पीटने वाली भारतीय जनता पार्टी की उत्तराखंड सरकार ucc के नाम पर बुने गए अपने ही जाल में फंस गई है। इस कानून में एक ऐसा प्रावधान कर दिया गया है जो पहाड़ की अस्मिता पर सीधी चोट है। पहाड़ के लोग जहां मूल निवास विच्छेदन तिथि 1950 तय करने की मांग कर रहे हैं, वहीं सरकार ने ucc में यह अवधि कर दी है एक वर्ष। जी बिल्कुल, जो व्यक्ति एक साल से राज्य की सीमा में निवास कर रहा है वह अब यहां का निवासी मान लिया जाएगा। ऐन चुनावी माहौल में यह व्यवस्था बीजेपी और उसकी सरकार के गले की हड्डी बन गई है। खूब प्रचार किया गया था कि उत्तराखंड UCC लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है। पहले दिन से ही इस कानून में कई खामियां उजागर होने लगी थी, लेकिन अब जो खामी सामने आई है उससे उत्तराखंड का हर निवासी असमंजस में है। यह व्यवस्था उत्तराखंड के लोगों की उस भावना और उस मांग को पूरी तरह से नकार देती है जिसमें 1950 को मूल निवास की विच्छेदन तिथि तय करने की मांग की जा रही है। हाल में भू कानून आंदोलन की प्रमुख मांग मूल निवासी थी। पहाड़ के लोग चाहते हैं कि यहां बहुत कम कृषि भूमि और यहां के सीमित संसाधनों को देखते हुए दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों को राज्य का निवासी न माना जाए, बल्कि केवल उन लोगों को मूल निवासी माना जाए जो 1950 से पहले इस राज्य की भौगोलिक सीमा में रह रहे हैं।
The wire Hindi में उत्तराखंड के वरिष्ठ पत्रकार जय सिंह रावत जी का एक लेख छपा है। लेख में कहा गया है कि धामी सरकार की UCC में महज एक साल से उत्तराखंड में रह रहे व्यक्ति को राज्य का निवासी मान लिया गया है, जबकि लोग 1950 से पहले से यहां रह रहे लोगों को ही मूल निवासी घोषित करने की मांग कर रहे हैं। baat bolegi के साथ बातचीत में जय सिंह रावत कहते हैं कि उत्तराखंडियों की सांस्कृतिक पहचान और गरीब पहाड़ियों की जमीनें बचाने के लिए राज्य में मूल निवास और मजबूत भू कानून को लेकर यहां के लोग काफी समय से आंदोलन कर रहे हैं। 24 दिसंबर 2023 को इस मुद्दे पर देहरादून में और उसके बाद राज्य के अलग अलग जगहों पर रैलियां हो चुकी हैं, जिसमें हजारों लोग शामिल हुए। इन रैलियों के माध्यम से सरकार पर दबाव डाला जा रहा है कि 1950 से पहले से राज्य में रह रहे लोगों को मूल निवासी घोषित किया जाए। इसका मकसद यह है कि सीमित संसाधनों और सीमित कैरिंग कैपेसिटी वाले इस राज्य में संसाधनों पर पहला हक यहाँ के मूल निवासियों को मिले और यहाँ की संस्कृति भी अक्षुण्ण बनी रहे। लेकिन पहाड़ियों की हितैषी होने का दावा करने वाली बीजेपी सरकार तो कुछ और ही गुल खिला रही है। दरअसल समान नागरिक संहिता कानून 2024 के प्रारंभिक अध्याय के क्रम संख्या तीन में विभिन्न प्रावधानों से संबंधित कानूनी परिभाषाएं दी गई हैं। क्रम संख्या तीन ग के खंड चार ब्रैकेट में फोर में प्राविधान है कि जो व्यक्ति कम से कम एक वर्ष से राज्य में निवास कर रहा है या राज्य या केंद्र सरकार की ऐसी योजनाओं का लाभार्थी है जो राज्य में लागू है, वह राज्य का निवासी माना जाएगा। समझ गए ना आप? कहां तो उत्तराखंड का आम नागरिक मांग कर रहा है कि जो लोग चौहत्तर सालों से यहां रह रहे हैं उन्हें ही मूल निवासी माना जाए, और कहां सरकार ने यह सीमा सिर्फ एक साल कर दी है। जय सिंह रावत सवाल उठाते हैं कि विदेशी नागरिक अक्सर उत्तराखंड आते रहे हैं और लंबे समय तक कई लोग यहां रहते हैं, तो यदि कोई विदेशी नागरिक एक साल से राज्य में रह रहा है तो उसे भी उत्तराखंड का निवासी मान लिया जाएगा। नेपाल के नागरिक उत्तराखंड आते जाते रहते हैं और कुछ तो कई सालों तक यहां रहते हैं, तो क्या वे उत्तराखंड के निवासी माने जाएंगे? तिब्बत के लोग कई सालों से यहां रह रहे हैं, तो क्या वे भी उत्तराखंड के निवासी हो गए? जय सिंह रावत कहते हैं कि इस बारे में इस एक्ट में कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है, जबकि उत्तराखंड एक सीमांत राज्य है और सामरिक दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण और संवेदनशील है। उत्तराखंड में अब तक यह व्यवस्था है कि जो लोग राज्य गठन के 15 वर्ष पहले यानी उन्नीस से राज्य की सीमा में रह रहे हैं वे यहाँ के अस्थायी निवासी हैं।
लेकिन अब विधानसभा में पारित और राष्ट्रपति द्वारा अनुमोदित UCC के प्रावधानों के तहत एक साल से यहां रह रहा हर व्यक्ति यहां का निवासी हो जाएगा। कानून के जानकार कहते हैं कि राज्य में पहली बार ऐसा कानून विधानसभा में पारित किया गया है जिसमें निवासी शब्द प्रयोग किया गया है। इस नए झमेले के सामने आने के बाद बीजेपी और राज्य सरकार की स्थिति मुंह में गर्म दूध वाली हो गई है। उसे न उगलना संभव है और न निगलना संभव है। पहाड़ के लोग जो UCC की तारीफ कर रहे थे वे भी समझ गए हैं कि उनके साथ धोखा हो गया है। बीजेपी ने पहाड़ के लोगों को धार्मिक रूप से कट्टर बनाने के कई हथकंडे अपनाए। लव जेहाद और लैंड जेहाद जैसे मुद्दे उठाकर लोगों को एक संप्रदाय विशेष के खिलाफ भड़काया गया। पुरोला से लेकर बनभूलपुरा और धारचूला तक जमकर वैमनस्य फैलाया गया, लेकिन अंदर खाने इस राज्य के आम लोगों को धोखा दिया गया। विपक्षी कांग्रेस ने इस मुद्दे को लपक लिया है और चुनाव में यह मुद्दा बीजेपी को नुकसान पहुंचा सकता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आप महसूस करते हैं कि इस वीडियो को बनाने में मेहनत की गई है और आपको इससे कुछ काम की जानकारी मिली है तो लाइक कमेंट के साथ शेयर भी करें। लोकसभा चुनाव सामने हैं, आपको कहां कहां धोखा दिया जा रहा है इस पर नजर रखें। जिस पार्टी के पास मोटा पैसा है उसके झंडे डंडे और ढोल धमाके हर जगह नजर आएंगे, लेकिन झांसे में न आना। आपके फैसले पर देश का भविष्य टिका है, इस बात का ध्यान रखें। वीडियो के नीचे ज्वाइन बटन पर जाकर या सुपर thanks पर जाकर आप मेरा आर्थिक सहयोग कर सकते हैं। जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। नमस्कार।